इस वीडियो लेक्चर में हम लोग पढ़ेंगे Honey bee के लाइफ साइकिल के बारे में। तो Honey bee के लाइफ साइकिल को हम लोग तीन हेडिंग्स में पढ़ते हैं। पहला जो है वो है स्वार्मिंग, सेकेंड में आता है नुप्सियल या मैरिज फ्लाइट, थर्ड हेडिंग में उनका डेवलपमेंट आता है जो कि चार स्टेजेस में कंप्लीट होता है। तो इसको देखने के लिए हम लोग ये समझ लेते हैं कि जो ये Honey bee होती है उनकी जो कास्ट होती है, ठीक, वो तीन होती है। जैसे कि हम लोग मेल और फीमेल दो तरह के हैं, तो ये इनको इनमें तीन तरह की होती है। क्या क्या होती है? तो पहला क्वीन होता है, सेकेंड होता है इन लोगों में ड्रोन होते हैं और कुछ वर्कर्स होते हैं, ठीक। तो देखिए जो ये क्वीन है ये छत्ते की मालिक होती है, ठीक, ये होती है छत्ते की मालिक। तो जब ये क्या करती है, इनका काम होता है अंडे देना, ये अंडे देती है, ठीक, ले एग्स, अंडे देती है। क्वीन सिर्फ इनका काम है अंडे देना, ठीक है, क्योंकि इनमें डिवीजन ऑफ लेबर्स काम को बहुत अच्छे तरीके से बांटा होता है, सिर्फ अंडे देती हैं और ये छत्ते की मालिक होती हैं। तो अंडे देने की वजह से कुछ 21 दिन के बाद जो इनका लाइफ साइकिल कंप्लीट होता है तो उसमें से बच्चे भी निकलेंगे, तो वहाँ पे जो छत्ता है उसमें भीड़ बढ़ेगी। जब भीड़ बढ़ती है तो क्वीन उस छत्ते को छोड़ के चली जाती है, ठीक, उन्हीं को हम लोग क्या कहते हैं, स्वार्मिंग। स्वार्मिंग समझ रहे हैं? जब छत्ते में भीड़ बढ़नी शुरू हो जाएगी, अंडे जब टूटने लगेंगे और उसमें मधुमक्खियाँ और आने लगेंगी तो भीड़ बढ़ेगा और क्वीन जो है उस छत्ते को छोड़ के चली जाएगी। तो जब छत्ते को छोड़ के क्वीन चली जाती है भीड़ बढ़ने के कारण, उनको हम लोग क्या कहते हैं, स्वार्मिंग, ठीक। अब ये जाएंगी तो कुछ ड्रोन्स को भी ले जाएंगी साथ में, जो कि क्या होते हैं, मेल होते हैं, और कुछ वर्कर्स को भी ले जाती है साथ में, जाते हैं लोग, ठीक। तो अब काम आता है सेकेंड स्टेज की, न्यूप्सियल या मैरिज फ्लाइट। वो क्या होता है, तो क्वीन जब जाएंगी तो ड्रोन भी जो जाते हैं, इन दोनों का आपस में मैरिज फ्लाइट होता है। मैरिज फ्लाइट का मतलब हो गया कॉपुलेशन होता है, मैटिंग होता है आपस में। क्या ये मेल और रानी का और ड्रोन का आपस में, ड्रोन क्या जनरली किंग भी कहते हैं इसको, ड्रोन्स को किंग भी कहते हैं। तो इनका और इनका आपस में मैटिंग होगा, कॉपुलेशन होगा, उसी को हम लोग क्या कहते हैं, मैरिज फ्लाइट या नुप्सियल फ्लाइट। और वो फ्लाइट के बाद ये ड्रोन भाई जो है, किंग है, वो मर जाएंगे। तो इनका जो स्पर्म होता है वो क्वीन के स्पर्म में टीका में स्टोर हो जाता है। दो करोड़ एग्स एक ही बार में क्वीन के पास आ जाता है, ठीक। तो अब क्वीन आ गई, अब इनको देना है अंडा। तो वो क्या करेंगे, वर्कर्स भी गए थे ना, तो ये वर्कर्स भी तो हाइव बनाएंगे।
तो ये ही छत्ते का निर्माण करेंगे और ये क्वीन उसमें अंडे देने स्टार्ट करेंगी, ठीक है। तो यहाँ तक समझ गए, अब अंडा देना स्टार्ट हो गया है। उसके बाद क्या आता है, आपका डेवलपमेंट फेज आता है। जब अंडे दे देंगी तो उसका फिर जो डेवलपमेंट होगा, बढ़ोतरी जो उनका विकास होगा वो कैसे होगा, ठीक। तो ये डेवलपमेंट हम लोग अभी पढ़ते हैं। तो फिर अब ये देख ले कि जो पुराने छत छोड़ के चली गई है, क्वीन एक ही होती है छत्ते में मालिक, अब मालिक ही चला गया छत्ता छोड़ के, तो उस छत्ते का क्या होगा। तो उन छत्तों में वर्कर्स थे ही, कुछ ना कुछ वर्कर्स थे पुराने वाले छत्ते में। तो ये है रॉयल जेली पे फीड करेंगे। क्या करेंगे, फीड करते हैं किस पे, रॉयल जेली। अब भाई जो रॉयल जेली खा लिया क्वीन का भोजन, वो भी क्वीन हो गया। रॉयल जेली खाने के बाद ये भी क्वीन हो गए हैं, बिकम क्वीन। तो पुराने छत्ते की ये भी मालिक हो गई। अगर दो तीन क्वीन हो गए, मतलब दो तीन वर्कर्स भी खा गए रॉयल जेली, जो पहली रानी बनेगी वो और बाकी सबको मरवा देगी। तो एक क्वीन पुराने वाली में जो वर्कर ही रॉयल जेली खा के पुराने वाले छत्ते का मालिक बन गई, क्वीन बन गई, और जो पुरानी क्वीन थी वो चली गई भाई। तो ये स्वार्मिंग हो गया। अब देखिए आप एक टर्म लिखा है सुपर सीडर, तो कितने लोग ये भी कहते हैं, तो इन टर्म पे शॉर्ट नोट आ सकता है तो बता दे रहे हैं, इसको लिखना नहीं है लाइफ साइकिल में। सुपर सीडर का मतलब होता है जब रानी का जो पाँच साल की उम्र होती है तो उनका जब पुरानी हो जाएंगी तो अंडा देने का क्षमता खत्म होने लगेगा, तो फेरोमोन्स की मदद से इनके वर्कर्स को ये बात पता चल जाती है कि इनकी अंडे देने की क्षमता भाई खत्म हो रही है, तो क्वीन को बाहर निकाल देते हैं, बस उसी को सुपर सीडर कहते हैं। तो कितना लोगों को मानना है कि जब क्वीन को बाहर निकल, निकाल दिया जाता है तो वो जाकर फिर भी नए छत्ते का निर्माण करती हैं, पर इसको लिखिएगा नहीं, ये बस समझ लीजिए शॉर्ट नोट के लिए कि सुपर सीडर क्या होता है। तो क्वीन जब अंडे देने की क्षमता खत्म होने लगता है तो वर्कर्स उनको छत्ते से निकाल देते हैं, उसी को हम लोग सुपर सीडर कहते हैं, ठीक। इसको लिखना नहीं है सुपर सीडर को, स्वार्मिंग लिखना है। स्वार्मिंग मतलब बताई है क्वीन जब भी अपने छत्ते में भीड़ होने की वजह से छोड़कर चली जाती है, ठीक है, उसी को स्वार्मिंग कहते हैं। तो अब हम लोग देख लेते हैं डेवलपमेंट का। तो डेवलपमेंट में क्या होता है कि यहाँ पे इसके चार स्टेजेस आते हैं, ठीक है। तो पहला स्टेज जो है वो एग आता है, सेकेंड है लार्वल स्टेज, थर्ड है प्यूपल और फोर्थ है एडल्ट स्टेज। तो जब ह-, जो ये क्वीन बी होती है, जो क्वीन होती है, वो जब एग को देती है तो वो ब्रूड सेल में एग को देती है, एक अलग से सेल होता है ब्रूड सेल, उसमें देती है और वो स्टैंडिंग पोजीशन में देती है, ठीक है। क्योंकि जो इसका एग होता है वो क्या होता है, राइस के जैसे होता है, चावल के एक दाने के जैसा सब कुछ होता है, शेप साइज और कलर सारी जो है चावल के दाने जैसा होता है, बहुत छोटा है। तो ये ब्रूड सेल में देती है और चावल के दाने को जब हम खड़े करके रख देंगे तो ठीक है, उस ब्रूड सेल में वो खड़े स्टैंडिंग पोजीशन में दी हुई होती है। ठीक है, देखिए ये ब्रूड सेल में एक को दी होती है और ये चावल के दाने के जैसे बराबर होता है। देखिए यहाँ पे चावल के दाने जैसे है, खड़े पोजीशन में ब्रूड सेल में ये इसको एक को देती है। और ये क्या है, इसका फर्स्ट स्टेज है डेवलपमेंट का, पहला स्टेज है, क्योंकि पहले एक ही देगी जो कि तीन दिन बाद हैच कर जाएगा। ठीक है, इसमें से फूटने के बाद क्या होगा, तीन दिन बाद फूटेगा ये और उसमें से निकलेगा लार्वा। तो फिर आता है इसके बाद क्या आपका लार्वल स्टेज। लार्वल स्टेज में ये क्या होते हैं सब, ये तीन दिन तक, दो से तीन दिन तक लार्वल स्टेज में ये रॉयल जेली पे फीड करते हैं। जो बताया गया था कि जिसको क्वीन खाती है उस पर ये सारे लार्वा, चाहे वो वर्कर बनने वाले हो, ड्रोन बनने वाले हो या क्वीन बनने वाले हो, वो सारे जो लार्वा है वो तीन दिन तक रॉयल जेली पे खाएंगे। उसके बाद इनको रॉयल जेली नहीं दिया जाता है, रॉयल जेली उन्हीं को दिया जाएगा इसके बाद तीन दिन के बाद, जिन्हें क्वीन बनना होगा, जिस वर्कर को क्वीन बनना होगा। ठीक है, वर्कर ही रॉयल जेली खाकर क्वीन बनते हैं, ड्रोन क्वीन नहीं बनेंगे क्योंकि वो अनफर्टिलाइज एग से बनते हैं और जो वर्कर और क्वीन है वो फर्टिलाइज एग से बनते हैं। तो उसी में जो वर्कर रॉयल जेली खाएगा, ठीक है, वो क्या बनेगा, रानी बनेगा और मतलब क्वीन बनेगा, और जो रॉयल जेली नहीं खाएगा वो क्वीन नहीं बनेगा। ठीक है, तो तीन दिन तक तो सारे खाएंगे, मगर तीसरे दिन के बाद रॉयल जेली उन्हें ही दिया जाएगा, उन्हीं वर्कर को दिया जाएगा जो क्वीन बनने वाले होंगे लार्वल स्टेज में। ठीक है, यही लिखा हुआ है, but the worker who became queen are fed continuously, उन्हें फीडिंग किया जाएगा, उन्हें खिलाया जाएगा रॉयल जेली। ठीक है, ये हो गया। अब ये बात तो आप पहले भी जान चुके हैं कि फर्टिलाइज एग होगा, तो क्वीन जो है फर्टिलाइज अनफर्टिलाइज दोनों एग देती है। अगर वो फर्टिलाइज एग देगी तो क्या होगा, वर्कर बन सकते हैं और क्वीन। तो क्वीन कौन बनेगा, जो रॉयल जेली को खाएगा वो क्वीन बन जाएगा और फर्टिलाइज एग से, और जो नहीं खाएगा वो वर्कर बन जाएगा। ठीक है, और अनफर्टिलाइज एग से ड्रोन बनते हैं जो कि मेल होते हैं। इनका काम सिर्फ क्वीन को क्या करता है, फर्टिलाइज करना होता है। ठीक है, उनके साथ मेटिंग करना। तो इनकी लाइफ स्पेन क्या होती है क्वीन की, लार, अ, मतलब लार्वा वाली जो होती है, अ, कितने दिन तक होती है, साढ़े पाँच दिन तक, वर्कर की छः दिन तक, और ये साढ़े छः दिन तक, ठीक है, लार्वा में रहते हैं। ठीक, after five to six days of feeding, पाँच से छः दिन खाने के बाद सेल्स आर सील्ड, मतलब जो इन लोग की ब्रूड सेल होती है, अगर ये फीडिंग कर लेते हैं लार्वल स्टेज में पाँच से छः दिन तक, ठीक है, उसके बाद उसे सील्ड कर लिया जाता है। तो जो इनकी एग हैचिंग तीन दिन पे होती है, मतलब जीरो से लेकर तीन दिन तक तो एग में रहते हैं, चार से दस दिन तक ये लार्वल फॉर्म में जीते हैं। ठीक है, सील्ड हो जाता है। सील्ड होने के बाद इनका प्यूपा स्टेज आता है, प्यूपल, प्यूपल स्टेज आएगा। प्यूपल स्टेज में क्या होता है, larva become pupa due to secretion of salivary gland and spines into silken cocoon. ठीक है, तो ये लार्वा जो होते हैं, ठीक है, इनके एलिमेंट्री कैनाल के पास सेल स्लेवरी ग्लैंड्स होती हैं, वो सिक्रीशन स्टार्ट कर देती हैं। सिक्रीशन स्टार्ट होने से क्या होता है, बहुत ही स्मूथ रेसे की जैसे इनके पूरे बॉडी के चारों तरफ, ठीक है, स्पिन मतलब पूरा लिपटा जाता है, ठीक है। तो जब लिपटने के बाद उसे क्या कहते हैं हम लोग, कोकून कहते हैं। तो पूरे कोकून में वो सिल्क जैसा होता है, मुलायम रेशेदार पूरा लिपट जाते हैं। अब उसमें लिपटने के बाद क्या होता है, इनका head thorax abdomen, head thorax abdomen ये सब डेवलप्ड होता है कोकून में। उसके बाद ये 20 से 21 दिन के बाद ये बाहर आ जाएंगे। कैसे? तो उस कोकून को चिविंग करते हैं। जब इनका सब डेवलप्ड हो जाएगा तो उसको चबाएंगे बीसवें इक्कीसवें दिन, और वो चबाने के बाद कोकून से ये बाहर आ जाते हैं एक नए एडल्ट बी में इक्कीसवें दिन। तो 21 दिन के अंदर इनकी एडल्ट फॉर्म जो है आ, आ गई होती है बाहर, ठीक है। तो एडल्ट बी में क्या होता है, all three caste of bee are fully matured for their task, और ये पूरा मैच्योर्ड तरीके से बाहर आ गए होते हैं। और एक कॉलोनी में मतलब कितने मधुमक्खियाँ होती हैं जो पूरे कास्ट होती हैं, तो देखिए 50 से 60 हज़ार उसमें वर्कर होते हैं, ठीक, और 600 से 1000 उसमें ड्रोन्स होते हैं, और क्वीन तो एक ही होगी, वही जो छत्ते का निर्माण की होती है, ठीक है। तो आई होप कि ये आपको लाइफ साइकिल समझ में आ गया होगा, और ये अगर आपको समझ में आया तो अपने फ्रेंड्स में भी शेयर कर सकते हैं, और वीडियो को आप सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दीजिए ताकि हमारी और आपकी मुलाकात फिर हो एक नए वीडियो के साथ। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।